लकनव में कोरोना वाइरस के डर से जहां एक तरफ लोग भीड़ बार में जाने से बच रहे हैं तो वहीं लकनव के अंबेटकर पार्क में जहां पर काफी संख्या में लोग आते हैं यहां पर भी कमी देखी जा रही है रोज मर्रा की जिने वाले तमाम पट्री दुकानदारों की रोजी रोटी भी चलना मुश्किल हो गई है आखिर कोरोना से हर कोई परेशान है इन्हीं तमाम विश्र को लेकर अंबेटकर पार्क से जाइजा लिया हमारे संभादाता उमेश मिश्रा ने इस समय हम खड़े हैं राध्धानी लखनाउ के अंबेटकर पार्क के पास जहां कहरोना वाइरस के खौब से आप समझ सकते हैं कि जो परेटक के लिए लोग आते थे यानि जो पार्कों में घूमने आते थे उनकी जो संख्या है वो लगातार बहुत कम होती जा रही है लोग घरों से बहुत ही कम निकल नहीं हैं बीड़ पार जाने से बच रहे हैं अब देखिए कि जो ये का अमबेटकर पार्क है यहां पर काफी संख्या में लोग आज थे हमें लगता है कि 500 से 1000 की संख्या में लोग यहां पर पहुंचते थे और वो यहां पें अंदर जाके जो अमबेटकर पार्क है उसका लुप तुटाते थे लेकिन तमाम ऐसे लोग हैं हम बातचीत करेंगे दुकानदार हैं हमारे साथ बातचीत करेंगे कि आखिर इस कोरोना का जो खौफ है क्या इतना खौफ है कि जो लोग यहां आते थे बहुत घूमने तमाम संख्यम लोग आ कितनी संक्यम आते रहें एंगे सरर पहले तो बहुत जाड़ा थे याड़ बहुत कम हो गई जो पहले जितना आते थे उससे 25 परसट आ और है सयतर परफ्सेंट नहीं आ रहे हैं संमान आपका विक्र मैं और तमाम आ अपने आइधम रखे हैं तो लोग आ रहे हैं बिक्री य जो करोना का वाइरस है उसकी वज़ा से खौफ की वज़ा से तमाम लोग ऐसे हैं जो गरो में है और तमाम चीजों को लेके वो लोग जागरूप हो रहा है लोग वैसे भी इस कहीं नहीं से बचने के लिए लोग भीड़बार का इस्तेमाल कम करना चाहते हैं लेकिन इसके पी जिन्दगी है जो लोग रोज मर्रा की जिन्दगी से जीना चाहते हैं और रोजी रोटी की तलाफ में भी अवो अपनी जीवका चलाने के लिए तमाम बेफसाय करते हैं आपका क्या नाम है जितेंदर जी यहां पे अमबेटकर पार्क पे आप आप अश्क्रीम का ठेला ला पिसी तरह से टाइम पास कर रहे हैं करें तो क्या करें तो जो यह नि जो धंदा उस पे काफी असर पड़ा बहुत असर पड़ा है कुछ नहीं है 25 परसें धंदा नहीं है तो यह तमाम दुकानदार है जो रोज की जिन्दगी जीने के लिए अपने बिशाय को यहां पर करत करते हैं जो कोरोएना का वाइरस है उसके खौफ से लोग घरों के भी नहीं निकलना कहीं नहीं कहीं ब्यापार पे भी काफी असर देखने को मिला है कैमराबन अंकित के साथ उमेश सित्रा लाइब टूड़े लखना